दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oppo a15s में या फिर oppo के किसी और भी मॉडल में आप यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड status bar की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन एंड status bar इस टाइप का आप यहाँ पे सेटिंग करने के लिए फुल तो आप चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड status bar का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो जब आपके सामने इस टाइप से ऑप्शन खुल के सामने आएगा तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आ, ये जो नोटिफिकेशन की सेटिंग है ये पूरी मैंने बता रखी है। नोटिफिकेशन की सेटिंग आप जाके अलग से देख लेंगे, और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा मैं बता देती हूँ ओरली, खाली इतने सेक्शन का, बाकी ये सब आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे स्वाइप डिलीट वाला ऑप्शन आ जाता है, मतलब ऐसे स्वाइप करेंगे राइट स्वाइप तो डिलीट हो जाएगा मैसेज आपका, जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, इस टाइप से ये हट जाएगा, ठीक है। या फिर आप लेफ़्ट वाला करना चाहते हैं तो लेफ़्ट वाले से नहीं हो रहा है, लेकिन अगर लेफ़्ट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप लेफ़्ट करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आप यहाँ पे सेट कर लेंगे। और इसके बाद ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे notification drawer का। तो लॉक स्क्रीन पे आपका स्वाइप डाउन करने से lock screen पे ये notification drawer नहीं आता है, तो आप इसे ऑन कर लेंगे। और इसे ऑन करने से आपका notification drawer पे आपका डेटा यूसेज आता है। ये रहा डेटा यूसेज, तो आपको इसे ऑन रखना है। और यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन कर लेंगे। और यहाँ पे नोटिफिकेशन सॉरी status bar का सेक्शन आ जाता है, तो इस पर आप बैटरी परसेंटेज लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज दिख रही है, ऑफ रहेगी तो आपको बैटरी परसेंटेज यहाँ पे शो नहीं होगी। मैं यहाँ पे ऑन कर देती हूँ। और नेटवर्क स्पीड यहाँ पे यानी कि इंटरनेट की स्पीड यहाँ पे आप शो कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पे वाईफाई चालू है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका इंटरनेट का स्पीड यहाँ पे शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं वाईफाई के बगल में इंटरनेट की स्पीड शो कर रहा है। और यहाँ पे notification prompt का ऑप्शन आ जाता है। तो notification prompt पे यहाँ पे आप यहाँ पे आइकन चाहिए ये वाले, या फिर नोटिफिकेशन काउंट चाहिए, या फिर आपका सॉरी गलती से क्लिक हो गया, या फिर आपका कुछ भी नहीं शो करना चाहिए, तो do not show पे कर देंगे तो यहाँ पे आपका ये क्लियर हो जाएगा सेक्शन, यहाँ पे आपका कुछ भी नहीं शो करेगा। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे नोटिफिक आइकन पे क्लिक कर दूँगी तो यहाँ पे छोटे छोटे आइकन शो करेंगे जो भी आपके नोटिफिकेशन आए होंगे। और इसके बाद यहाँ पे वेक स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है। तो नोटिफिकेशन जब आता है तो आपकी स्क्रीन की लाइट जल जाती है, तो यहाँ पे ये ऑन रखेंगे आप। और यहाँ पे आपका सिंप्लीफाई बैनर आ जाता है, जब आप फुल स्क्रीन में कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहे होते हैं तो यहाँ पे सिंप्लीफाई बैनर पे आपका नोटिफिकेशन चल रहा होता है, तो इस टाइप से ये ऑन कर सकते हैं। तो ये तो थी full setting notification and status bar की। और नोटिफिकेशन के लिए अलग से सेटिंग के ऊपर वीडियो बना रखी है, बहुत अच्छी वीडियो है, आप जाके देख लेंगे। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।